Hello guys, this is Ajay Singh. So now students, in today's class we are discussing a very important chapter from our class 12th. Okay? तो क्लास 12th का ये चैप्टर है और क्लास 12th के अंदर हम बात कर रहे हैं आज evolution के बारे में, ठीक है, यानी कि विकास। हिंदी में बात करें तो क्या बोलते हैं इसको, उद्विकास बोला जाता है, ठीक है, यानी कि evolution अपने आप में समझो आपकी ये चैप्टर है ना, पता नहीं क्यों बच्चों को बहुत ज्यादा टफ लगता है कि सर बहुत थ्योरी है इसके अंदर, तो समझ पाएंगे या नहीं समझ पाएंगे। देखो बेटा कुछ नहीं है, अगर आप किसी चीज को किसी दूसरे वे में पढ़ने की कोशिश करोगे तो जरूर समझ पाओगे, ठीक है। तो मैं कोशिश ये पूरी करूंगा कि मैं आपको इसको बेहतरीन तरीके से समझा पाऊं, ठीक है। एक कहानी की तरह अगर आप इस चैप्टर को पढ़ना शुरू करेंगे तो आप बहुत अच्छे से समझ पाएंगे कि evolution कहना क्या चाहता है। समझ रहे हैं बात को, ठीक है। हालांकि देखिए आप अपनी छोटी क्लासेस से यानी कि नाइन्थ से टेंथ में भी आपने थोड़ा बहुत evolution के बारे में पढ़ा है, ठीक है। तो आप निएंडरथल मैन के बारे में जानते हैं, सेपियंस के बारे में जानते हैं, होमोसेपियंस के बारे में जानते हैं, ऑस्ट्रेलोपिथेकस, रामापिथेकस, ठीक है। ये सब क्या है, पुराने हमारे पूर्वज कह सकते हैं कि धीरे धीरे क्या हुआ, evolution चला, ठीक है। अब देखिए ये जो evolution हुआ है जिसकी हम आज चर्चा कर रहे हैं, ये हुआ कैसे है? क्या किसी की रचना थी या कुछ और था, या कह दे कि हम भगवान ने सबको बना दिया? तो ये सब बातें इस चैप्टर के अंदर है जो हम कवर अप करने वाले हैं। लेकिन समझिए आप evolution, क्योंकि evolution की अगर हम बात कर रहे हैं तो evolution हुआ कैसे, इस चीज को समझना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो देखिए जो भी ये चीजें हुई ना, वो सब कैसे हुई, हम कहते हैं कि अकस्मात हुई। समझते हैं अकस्मात का मतलब, अन मतलब अनफॉर्चुनेटली, ठीक है। आ, मैं बन गया अनफॉर्चुनेटली, आप बन गए अनफॉर्चुनेटली, मेरे सामने भैया बैठे हुए हैं ये बन गए अनफॉर्चुनेटली। सब कुछ चीजें जो हुई है वो कैसे हुई है, अनफॉर्चुनेटली हुई है, यानी कि एकदम से हो गई, ठीक है। समझ रहे हैं बात को? तो देखिए हुआ क्या, सबसे पहले कहा जाता है कि जैसे आप बायोमोलिक्यूल्स में पढ़ते हैं क्या, कि जो मेन कंपोनेंट्स हैं, यानी इनऑर्गेनिक या ऑर्गेनिक कंपोनेंट्स की बात करें हम, ठीक है ना, या कुछ पार्टिकल्स की बात करें तो छोटे-छोटे जो पार्टिकल्स हैं वो हमारे अंदर भी प्रेजेंट हैं तो हमारी अर्थ पे भी प्रेजेंट हैं। जैसे हम कार्बन की बात करें, हाइड्रोजन की बात करें, सल्फर की बात करें, ठीक है ना, ये सब क्या है, ये सब हमारी बॉडी के अंदर भी प्रेजेंट है और जो हमारी मिट्टी है उसके अंदर भी प्रेजेंट है, यानी कि सॉइल की अगर हम बात करें तो, ठीक है, यानी कि अगर evolution है तो evolution हुआ तो है, ये तो सही बात है। अब evolution के पीछे एक बहुत बड़ी थ्योरी निकल कर आती है जो आपकी NCERT बोलती है, भाई evolution हुआ क्या? evolution ये हुआ, एक फॉर्मेशन है फ्रॉम फॉर्म टू अनदर, यानी कि एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म के अंदर हम एंटर कर रहे हैं, उसको हमने evolution बोल दिया। ठीक है, और ऐसा नहीं कि evolution नहीं चल रहा, evolution रुक गया, evolution अभी भी स्टिल कंटिन्यू है, अभी भी हमारे अंदर evolution देखने को मिल रहा है। समझ रहे हैं बात को आप? पहले लोग क्या हुआ करते थे, सात सात फीट के हुआ करते थे, फिर धीरे धीरे क्या हुआ, मेरे तरह छह फीट के होना शुरू हो गए, थोड़े पांच फीट के लोग भी हैं, थोड़े साढ़े साढ़े चार फीट के लोग भी हैं। समझ रहे हैं? तो ऐसा नहीं कि evolution डीग्रोइंग कर रहा है, कुछ स्पेशल कैरेक्टर उनके अंदर डेवलप होते जा रहे हैं। हो सकता है कि आज जैसे हम यहाँ पे हैं तो हम क्या कर रहे हैं, अभी हम बात करें तो हम लैंड पर रह रहे हैं, हम पानी में नहीं रह सकते। क्यों? क्योंकि हमारे पास गिल्स नहीं है, हमारे पास तो लंग्स है। हम हमारी बात करें, ह्यूमंस की बात करें तो, मैमल्स की बात करें तो मैमल्स में और भी कैटेगरी आती है, लेकिन अगर ह्यूमंस की पर्टिकुलर बात करें तो हम पानी में रह सकते हैं नहीं। हम कहाँ रहते हैं? लैंड पे रहते हैं, आउटर एटमॉस्फेयर से कनेक्टेड हैं हमारे लंग्स। ठीक है, हम क्या करते हैं, ब्रीदिंग करते हैं, रेस्पिरेशन परफॉर्म करते हैं। क्लियर है? ठीक, तो यहां पे मतलब क्या है कि कहने का मतलब यह है कि यहां पर हम कनेक्टेड हैं तो evolution है। समझ रहे हैं बात को? हम आज की डेट में अगर अर्थ, अर्थ पे कोई रूल कर रहा है तो वो कौन रूल कर रहा है? ह्यूमंस रूल कर रहे हैं, हम लोग रूल कर रहे हैं। हमसे ऊपर कोई है अभी समझदार इंसान? बताइए, कोई ऐसी स्पीशीज है जो हमसे ज्यादा समझदार है? नहीं है। मैं एलियन की बात नहीं करूंगा क्योंकि मैंने तो उसको देखा नहीं, आपने देखा तो आप कह सकते हैं। ठीक है, कहीं सुनी बातों पे विश्वास नहीं करना, लेकिन कुछ यहां पे क्या होनी चाहिए, कुछ यहां पे साबित होना चाहिए। ठीक है, कोई प्रूफ होना चाहिए उसके साथ में। तो यहां पर evolution जो चला उसकी अगर हम बात करें तो देखिए क्या हुआ। NCERT बोलती है कि सबसे पहले हुई भाई ब्रह्मांड की रचना। हाँ जी हाँ, बिल्कुल ब्रह्मांड की रचना हुई। तो ब्रह्मांड कितना बड़ा है आप और मैं सोच नहीं सकते कि ब्रह्मांड उतना बड़ा है। यानी कि हम ब्रह्मांड के अंदर बात करें तो एक कण से भी कण से भी कण से भी कण और छोटा कण, जितना छोटा आप कर सकते हो ना, उतने छोटे कण के बराबर की हमारी क्या है, ये पूरी अर्थ है। और इस अर्थ पे हम रह रहे हैं तो हम कितनी सी जगह पर रह रहे हैं वो भी आप समझ जाइए। सोचिए ब्रह्मांड कितना बड़ा है। ब्रह्मांड जो है वो बहुत वास्ट है, मतलब आपकी और मेरी सोच से बिल्कुल कह सकते हैं हम डिफरेंट, मतलब सो, आप सोच जहां तक सोच सकते हैं वहां तक सोच लीजिए, उससे भी बड़ा है ब्रह्मांड। और आज तक इस गैलेक्सी के बारे में, इस ब्रह्मांड के बारे में कोई नहीं जान पाया। जितना जान पाए उतना जानने की कोशिश करे जा रही है। अब जैसे आप बात करते हैं हम नासा की, तो नासा क्या है, रेगुलर लगा रहता है कि हाँ भाई कुछ ना कुछ नया प्लानिट दिख जाए हमें, कुछ नया हो जाए, है ना।
24 आवर्स निगरानी करे हुए वो, समझ रहे हैं बात को आप, ठीक है। तो अब देखिए एनसीईआरटी क्या बोलती है, एनसीईआरटी बात करती है भाई कि ब्रह्मांड में क्या हुआ था, एक बहुत बड़ा न्यूक्लियर विस्फोट हुआ था, ठीक है, मतलब उससे भी बड़ा, कई गुना बड़ा जो एक विस्फोट हुआ, जिसको उन्होंने किस नाम को दिया, जिन्होंने उसको नाम दिया यहां पर बिग बैंग थ्योरी। क्या बोला? बिग बैंग थ्योरी बोला, ठीक है। अब इस बिग बैंग थ्योरी की अगर हम बात करें तो यहां पर क्या हुआ, एक महाविस्फोट हुआ, महा महा महा, जितने महा लगा सकते हो ना उतने लगा दो, बहुत बड़ा महाविस्फोट हुआ। और उससे क्या हुआ, वही बारीक बारीक छोटे छोटे कण जो है पूरे ब्रह्मांड के अंदर, पूरी गैलेक्सी के अंदर फैल गए। तो वही जो एक कण फैले, जो विस्फोट हुआ, उसी में एक कण है हमारी पृथ्वी, हमारी अर्थ, ठीक है, समझ रहे हो। तो हमारी अर्थ कैसा, एक छोटा से छोटा से छोटा सा छोटा छोटा एक भाग है। अब सोचिए इतना सा छोटा सा पार्टिकल, मतलब एक क्या बोलूं मैं, आप एक बाल से भी छोटा पार्टिकल है हमारी अर्थ, इतना सा पार्टिकल आप कह सकते हो। तो ऐसे कितने ब्रह्मांड में करोड़ों खरबों जो है पार्टिकल्स गए होंगे, और उन सब पे क्या लाइफ है अभी तक हमें नहीं पता। तो हम एलियन की भी बात करते हैं ना, वो हमसे एडवांस है, हो सकता है एलियंस हो, हो सकता है वो हमारी अर्थ से बहुत दूर रहते हो, वो हम तक पहुंच गए, शायद वो एडवांस हैं हमसे, हम उन, उनके बराबर एडवांस नहीं हो पाए हैं, ठीक है। तो हम अभी वहां तक नहीं पहुंच पाए, लेकिन वो हम तक पहुंच गए, ये हम कह सकते हैं। यानी कि हमें ये नहीं पता कि evolution में कि वो हमसे आगे हैं या पीछे हैं, लेकिन हम हमारी अगर बात करें तो वो भी कहीं ना कहीं किसी प्लानट पर हैं, अगर उनका अस्तित्व है तो, अगर वो प्रेजेंट है तो। आई बात समझ में? तो सबसे पहले हम evolution के बारे में क्या लिखेंगे, हम evolution के बारे में लिखेंगे भाई यहाँ पे क्या है, evolution का मतलब है एक लाइन से दूसरी लाइफ के अंदर एंटर करना, फॉर्म से चेंज होना। चलिए तो बात कर लेते हैं किसकी, evolution है क्या। So evolution, evolution is an orderly change, is an orderly change from one form to another form, another form. और इसी को हमने क्या कह दिया यहां पर, evolution कह दिया, ठीक है। बेटा इस चैप्टर में पता है सबसे बड़ी बात क्या है, इसमें आपको सुनना है, हम्म, सुनना है, समझना है बस, और इसके अलावा कुछ नहीं है। क्लियर है? जो जो पॉइंट याद करने वाले होंगे मैं आपको बताता जाऊंगा, लेकिन आपको समझना है, बिल्कुल बोरियत नहीं होगी अगर आप इसको एक कहानी की तरह समझोगे। तो मैं आपको एक कहानी ही सुना रहा हूं, ठीक है। आई बात समझ में? तो यहां पर हमने बात कर ली किसकी, evolution की। भाई एक ऑर्डिनरी चेंज हुआ from one to another form, ठीक है, इसको हमने क्या बोला, evolution बोला। क्लियर है? अब अगर हम बात करें यहां पर किसके बारे में, भाई origin of life, ओरिजिन ऑफ लाइफ, ठीक है। तो ओरिजिन ऑफ लाइफ की बात करें तो हमने भी किसको देखा, बिग बैंग थ्योरी की बात करी। ये जो बिग बैंग थ्योरी है ये कब आई थी? लगभग लगभग 20 बिलियन ईयर एगो। 20 बिलियन ईयर एगो नामो निशान नहीं था हमारा, हमारा छोड़िए इस पृथ्वी का ही नामो निशान नहीं था, ये मान के चलिए। कैसा थी? एक तपता हुआ आग का गोला थी, समझ रहे हैं आपको? तो जब गैलेक्सी के अंदर ये बिग बैंग थ्योरी की हम बात करें, एक, एक बहुत बड़ा क्या हुआ, न्यूक्लियर विस्फोट हुआ, हम ऐसा कह सकते हैं, ठीक है, एक बम ब्लास्ट हुआ। तो उसके अंदर क्या हुआ, ये जो गैलेक्सी में हमारा सूरज उपस्थित है, प्रेजेंट है, ठीक है, चंद्रमा यानी कि जो मून प्रेजेंट है, सन प्रेजेंट है, ये सब क्या है, साथ बने थे या अलग-अलग बने थे? तो अगर मैं आपसे बात करूं कि जो हमारी अर्थ है और जो सन है वो दोनों क्या बने, एक साथ बने थे। कैसे बने थे? एक साथ बने थे, ठीक है। और अगर हम आकाश गंगा यानी कि गैलेक्सी की बात करते हैं तो कहां तक फैली हुई है? विस्तृत, बहुत ज्यादा, मतलब कोई लिमिट ही नहीं है, वहां तक फैली हुई। समझ रहे हैं बात को आप? ठीक है, कोई इसका अंत नहीं है तो कोई इसका छोर नहीं। कहते हैं ना हम, कोई इसका अंत नहीं, कोई इसका छोर नहीं। तो बिग बैंग थ्योरी का भाई भाई 20 बिलियन ईयर एगो पहले आई। अब उसके छोटा सा पार्टिकल जिस स्पीड से वो गया और स्पीड से क्या कहा, जहां तक पहुंचा उसने वहां पर वो एक प्लेनेट के रूप में डेवलप हो गया, ये मान के चलते हैं, ठीक है। तो हमारे आसपास के अगर हम प्लैनेट्स की बात करें तो भाई जरा ज्यादा हम कहां तक पहुंच पाए? भाई हमने सूरज तक तो हम जा नहीं सकते, क्यों भाई? आग का गोला, धड़कता गोला, जल जाएंगे, राख हो जाएंगे। लेकिन सूरज क्या कर रहा है? सूरज और पृथ्वी एक साथ पनपे थे, हमारी पृथ्वी भी आग का गोला थी, हमारी अर्थ भी एक आग का गोला थी, लेकिन क्या हुआ, धीरे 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 यहाँ पे एटमॉस्फेयर चेंज हुआ। और ये धीरे धीरे इतना धीरे नहीं हुआ, ये बहुत स्लो प्रोसेस था। क्या हुआ, हमारी जो पृथ्वी थी, हमारी जो अर्थ थी वो ठंडी हुई, लेकिन ठंडी होने से पहले कैसी थी? ये भी तपता हुआ आग का गोला थी। फिर धीरे धीरे ठंडी हुई तो कुछ गैसेस निकली, ठीक है। यानी कि अगर हम evolution में बात कर रहे हैं तो सबसे पहले क्या हुआ, केमिकल evolution ही हुआ। क्या हुआ? केमिकल evolution ही हुआ था, ठीक है, आई बात समझ में। फिर क्या हुआ भाई, यहाँ पे ऑक्सीजन थी नहीं, ठीक है, गरम धड़कता आग का गोला था, धीरे धीरे ठंडा हुआ, ठीक है। ठंडा होने के बाद क्या हुआ, यहाँ पे मीथेन मिली, कार्बन मिली, हाइड्रोजन मिली, ये सब चीजें, ये सब गैसेस क्या थी यहाँ पे प्रेजेंट थी, ठीक है। और ओजोन लेयर का फॉर्मेशन भी नहीं हुआ था, क्यों? क्योंकि उस टाइम क्या था भाई, ऐसा कुछ एटमॉस्फेयर था ही नहीं। तो पृथ्वी को, अर्थ को ठंडा होने में करोड़ों अरबों साल लगे। समझे आप बात को? चलो, तो हम किसकी बात कर रहे हैं, ओरिजिन ऑफ लाइफ की बात कर रहे हैं। इसमें हम किसको लेंगे, सबसे पहले हम बात करेंगे यहां पर बिग बैंग थ्योरी के बारे में।
बिग बैंग थ्योरी, ठीक है। बिग बैंग थ्योरी कब आई थी? लगभग लगभग हम बात करें 20 बिलियन ईयर एगो। कब आई थी? 20 बिलियन ईयर एगो ये हमें जो है बिग बैंग थ्योरी मिली थी, ठीक है। बाय क्या हुआ था? एक बहुत भयानक एक्सप्लोजन हुआ था, ठीक है, by the singular, by the singular hug expulsion, hug expulsion. Clear है? क्या हुआ? बहुत बड़ा एक ब्लास्ट हुआ था। नाउ ठीक है, तो छोटे छोटे पार्टिकल निकले, उन्हीं पार्टिकल में से हमारी अर्थ क्या है, एक छोटा सा अदना सा नाजुक सा एक टुकड़ा है, ठीक है, समझ रहे हैं बात को? चलिए अब अगर हम हमारी अर्थ की बात करें, भाई पहले तो आग का गोला थी, सब कुछ था, तो हमारी अर्थ कब आई? तो हमारी अर्थ जो है इसका जो फॉर्मेशन हुआ कितना हुआ? लगभग लगभग 4.5 बिलियन ईयर एगो, ठीक है, कितना? 20 बिलियन ईयर एगो तक बिग बैंग थ्योरी भी इतने बिलियंस ईयर्स लग गए, लेकिन पृथ्वी का फॉर्मेशन यानी कि अर्थ का फॉर्मेशन कब हुआ? 4.5 बिलियन ईयर एगो हुआ, ठीक है। तो हम क्या कहते हैं कि, अ, the earth, earth was formed about 4.5 billion year ago, ठीक है। तो अर्थ कब बनी? 4.5 बिलियन ईयर एगो अर्थ का फॉर्मेशन हुआ, ठीक है। चलो तो अभी हमने बात करी, सबसे पहले क्या होता है भाई, केमिकल evolution हुआ। तो यहाँ पे क्या था, कोई भी एटमॉस्फेयर नहीं था। So there was no atmosphere on earth, so there was no atmosphere on earth, ठीक है। तो अर्थ पे कोई एटमॉस्फेयर नहीं था, ठीक है। क्या क्या थे भाई, ज्यादा ज्यादा हम बात करें, वाटर वेपर, ठीक है। देन हम किसकी बात करें, CH4, CO2 and ammonia, NH3 released and cover the, released and cover the surface, ठीक है, तो इसने क्या करा था, इसके सरफेस एरिया को पूरे को कवर अप कर चुका रखा था। तो यहाँ पे कहीं आपको ऑक्सीजन दिखाई दी नहीं, वाटर वेपर है, मीथेन है, ठीक है, अमोनिया है और कार्बन डाइऑक्साइड है। अब देखो ऐसा नहीं था कि भाई पानी था, वाटर वेपर की बात करें, वाटर वेपर यानी कि इतनी हीट थी कि पानी क्या हुआ, वेपर बन के पानी बरसता था, ठीक है, लेकिन इतनी हीट थी कि पानी बरसता था और वापस से वेपर बन के उड़ जाता था। तो यहाँ पे क्या था, वाटर वेपर प्रेजेंट था और ये सब जो गैसेस थी ये गैसेस प्रेजेंट थी, ठीक है। एटमॉस्फेयर तो कभी कुछ था ही नहीं इस टाइम तक, ठीक है। चलिए, जब जो हमारा सन है, ठीक है, अब सन भी क्या करता था, अपनी हीट देता था, ठीक है, क्योंकि भाई हमें अगर हम एनर्जी की बात करें तो हमें एनर्जी कहां से मिल रही है, हमें सन से एनर्जी मिल रही है, ठीक है। लेकिन सन क्या रहता था, डायरेक्ट यूवी रेज, क्या करता था, डायरेक्ट यूवी रेज भेजता था और उससे क्या होता था, बहुत ज्यादा टेम्परेचर हाई रहता था, ठीक है, डायरेक्ट यूवी रेज आती थी। तो क्या करता था sun, the UV rays from the sun, the UV rays from the sun, uh, is break up the water and oxygen from the break up the hydrogen and oxygen, ठीक है। तो H2 and O2 को इसमें क्या करा इसने, ब्रेकअप इन वाटर, वाटर, ठीक है, क्लियर है। तो हुआ क्या भाई, धीरे धीरे जब पृथ्वी ठंडी हुई, ठीक है, तो फिर क्या हुआ, लगातार कई वर्षों तक, हजारों वर्षों तक जो क्या हुआ, हम क्या बात करें कि बारिशें होती रही, होती रही, बोलते ना बारिशें आ गई, आती रही, आती रही, क्या हुआ, जो बड़े बड़े गड्ढे थे, ठीक है, उनमें क्या हो गए, वो विशाल समुद्र में बदल गए। आई बात समझ में? क्योंकि बारिशें वो रुकने का नाम नहीं ले रही, बारिशें होती गई, होती गई, होती गई, और जो बड़े बड़े गड्ढे थे उनमें पानी भरता गया, भरता गया, भरता गया, ठीक है। नाउ फिर अब जब ये रिएक्शन हुई तो इसके बाद क्या वो ऑक्सीजन कंबाइंड हुई, किसके साथ में, ऑक्सीजन कंबाइंड हुई अमोनिया और मीथेन के साथ में, तो क्या फॉर्म हुआ, वाटर फॉर्म हुआ, ठीक है। तो हम क्या बोलते हैं कि oxygen combined with ammonia, with ammonia and CH4 now and dry to form a water, फिर ठंडी हुई and dry to form a water. Clear? आई बात समझ में? ठीक है, एंड CO2। Clear? ठीक, तो इस तरह से क्या हुआ, ऑटो कंबाइंड हुई और फ्रॉम वाटर फ्रॉम CO2 बना। क्लियर है? आई बात समझ में? चलिए अब देखिए धीरे धीरे क्या हुआ, जब ये धीरे धीरे सारा एटमॉस्फेयर बना तो फिर क्या हुआ, ओजोन लेयर का फॉर्मेशन होना शुरू हुआ। क्योंकि क्या हुई, अब धीरे धीरे ठंडी हो गई, ठीक है, पानी भी भरने लगा। तो अब क्या हुआ भाई, अब हमें एटमॉस्फेयर यानी कि एटमॉस्फेयर जो यूवी रेस डायरेक्टली आ रही थी सन से, उससे क्या करना था, प्रोटेक्ट करना था। तो यहाँ पर क्या हुआ, धीरे धीरे जो है ओजोन लेयर का फॉर्मेशन होना शुरू हुआ। तो उस ओजोन लेयर के फॉर्मेशन होने की वजह से जो डायरेक्ट यूवी रेस थी वो सीधे क्या होने लगी, अर्थ पर रुकने लगी। जो सीधे अर्थ पे आ रही थी वो रुकने लगी। तो अब क्या हुआ, केवल फिल्टर जो हम कह सकते हैं रेस थी वो यहाँ पर हमें मिलने लगी, किसके रूप में, एनर्जी की फॉर्म के अंदर। ठीक है, तो हुआ क्या, now the ozone layer was formed. कब हुई ये, जब भी ठंडी हुई, तो ozone layer was formed when the earth is cool. Earth is cool. ठीक है, तो जब पृथ्वी ठंडी हुई, अर्थ ठंडी हुई, तो उस कंडीशन में क्या हुआ, ओजोन लेयर बनने लगी। ठीक है, आई बात समझ में? चलो अब जब ओजोन लेयर का फॉर्मेशन होने लगा तो क्या हुआ, वाटर वेपर फिल होने लगे। ठीक है, और क्या बने, ओशन बनने शुरू हो गए। ठीक है, फिर क्या हुआ, then water vapour fill and rain will continue and the formation of oceans, formation of oceans. फिर क्या हो गए, बड़े-बड़े समंदर यानी कि ओशियंस जो हैं वो बन गए। क्लियर है, आई बात समझ में? तो इस तरह से क्या हुआ, शुरू से शुरुआत हुई और ये सब चीजें क्या होगी, बनना शुरू हो गई। तो लाइफ कब अपीयर्ड हुई अगर हम बात करें तो लगभग लगभग 4 बिलियन ईयर एगो। ठीक है, so we can say that, we can say that Life will appear around 4 billion year ago. ठीक है, लगभग लगभग 4 बिलियन ईयर एगो जो है लाइफ का फॉर्मेशन हुआ। तो देखा जाए तो पहले बेसिकली हुआ क्या, केमिकल evolution ही हुआ है। याद रखना आप, क्या हुआ है, केमिकल का ही evolution हुआ है। उसी के बाद ये सब चीजें होना शुरू, क्योंकि हमने किसकी बात करी भाई, सबसे पहले क्या प्रेजेंट था भाई, यहां पर देखिए मीथेन थी, कार्बन डाइऑक्साइड थी, अमोनिया थी, तो ये सब क्या है भाई, केमिकल सबस्टांसेस ही तो है, है या नहीं है? बिल्कुल। तो अगर हम बात करें सबसे पहले, तो सबसे पहले अगर लाइफ आई है, ठीक है, तो आई कैसे, पहले क्या था, केमिकल evolution हुआ, देन उसके बाद लाइफ का फॉर्मेशन होना शुरू हुआ। तो हम बोलते हैं ना सेल के बारे में, सेल कोशिका जिसको आप जानते हैं, सेल क्या है भाई, evolution के दौरान की हम बात करें तो यहां पर कुछ इनऑर्गेनिक सबस्टांसेस, ठीक है, इन्होंने मिलकर क्या बनाया, एक सेल का फॉर्मेशन किया। और जब सेल बनी तो सेल से सिंगल सेल बना, सिंगल सेल से फिर मल्टी सेलर बनी, यानी कि एक सेल बनी फिर उससे कई सेल्स का जो फॉर्मेशन हुआ। तो इसलिए हम क्या कहते हैं कि सबसे पहले evolution क्या आया था, केमिकल evolution हुआ था, ठीक है। फिर उसके बाद क्या हुआ, धीरे धीरे लाइफ आना शुरू हुई। क्लियर है, आई बात समझ में? तो हम क्या कहते हैं कि first, firstly the chemical evolution will come, firstly the chemical evolution has done, then the other life forms. समझ रहे हैं बात को? फिर क्या हुआ, अदर लाइफ जो है वो बनना शुरू हुई, ठीक है। नाउ अब हम किसकी बात करें, हम बात करें यहाँ पे theories of origin of life. अब कुछ थ्योरियां दी गई किसके लिए, ओरिजिन ऑफ लाइफ के बारे में, ठीक है। तो हम किसकी बात करेंगे, हम सेकेंडली यहां पे बात करेंगे theories of origin of life, theories of origin of life, ठीक है। इस पॉइंट को समझना आप, मेरे कहने का मतलब क्या है, थ्योरीज यानी कि कुछ ऐसी धारणाएं कुछ वैज्ञानिकों के द्वारा दी गई जो क्या कर रहे थे, evolution में पार्टिसिपेशन कर रहे थे। evolution में पार्टिसिपेशन नहीं कर रहे थे, evolution को समझने की कोशिश कर रहे थे, ठीक है। तो उस थ्योरी को समझने में अपना पार्टिसिपेशन दे रहे थे। तो ऐसे लोगों ने कई थ्योरीज बनाई, ठीक है। कई लोगों ने ये कहा कि जैसे हम स्पोर थ्योरी की बात करें कि एक कण था तो वो कहीं से ट्रेवल करता हुआ हर एक जगह चला गया, तो उसको हमने क्या बोल दिया भाई, उसने जो है वो यहाँ पे लाइफ का फॉर्मेशन कर दिया।
<coughs> सॉरी। और किसी ने ये कहा कि भाई जो लाइफ है वो कैसे है, वो गॉड द्वारा बनाई गई है, तो भगवान को हम भी मानते हैं, है ना, आप भी मानते हैं, लेकिन क्या आपने देखा है? कहेंगे सर देखा तो नहीं पर लोग मानते हैं। तो हाँ, जैसे पुराने जमाने से हमारे पूर्वज मानते आ रहे हैं वैसे हम भी मानते आ रहे हैं, ठीक है। हमने देखा तो किसी को नहीं है, लेकिन है आस्था, आस्था से बड़ी कोई चीज नहीं होती, ये हम बोलते हैं, ठीक है। फिर किसी ने कहा कि भाई कुछ डेड और डिकेइंग मटेरियल्स हैं, उनकी वजह से जो है वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म पैदा हो गए और लाइफ बन गई। तो मुझे एक बात बताइए, लाइफ बन कैसे गई? क्या डेड एंड डिकेइंग मटेरियल जो आए तो वो डेड और डिकेइंग मटेरियल आए कहां से? यानी कि अगर हम बात करें तो आपने जूनियर क्लासेस में पढ़ा हुआ है कि कुछ ना कुछ ऑर्गेनिज्म या माइक्रो ऑर्गेनिज्म की हम बात करें आउटर एटमॉस्फेयर में होंगे, पनपे होंगे, तो वही तो यहां पे डेड और डिकेइंग मटेरियल पे जब अप्लाई होते हैं तो उसको क्या करते हैं, खत्म करते हैं, ये अपना उसको फूड के रूप में वो एनगल्फ करते हैं, ठीक है, फूड की तरह एनगल्फ करते हैं ना। तो यानी कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म थे, पहले भी थे, लेकिन वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म नाम से कंफर्म है, हम नेकेड आई से तो उनको देख नहीं सकते। और पहले कोई ऐसा evolution में कोई ऐसा कुछ मतलब कुछ एक्सपेरिमेंट भी नहीं हुए थे इस तरह कि कोई उन्होंने कोई ऐसा ऑब्जेक्ट बना लिया जिससे वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म को देख सके। लेकिन हाँ, कुछ एक्सपेरिमेंट ऐसे हुए जिन्होंने इस चीजों को प्रूफ कर दिया। तो वहीं से शुरुआत हुई किसकी, थ्योरीज ऑफ ओरिजिन लाइफ। तो कई थ्योरीज दी गई यहां पर कि भाई ओरिजिन ऑफ लाइफ हुआ कैसे। तो हम सभी जानते हैं कि सबसे पहले जो ओरिजिन ऑफ लाइफ स्टार्ट हुई वो कहां से स्टार्ट हुई, वाटर से स्टार्ट हुई। कहां से स्टार्ट हुई? वाटर से स्टार्ट हुई, ठीक है। अब देखिए वाटर से स्टार्ट होने का मतलब ये है कि सबसे पहले देखिए यहां पर हुआ क्या भाई, बारिशें हुई, सब कुछ हुआ, तो लैंड पे क्या था, चारों तरफ पानी ही पानी था। आज भी अगर हम अर्थ की बात करें तो 78% तो वाटर ही है, है जी, है ना। 78% क्या है अर्थ पे, वाटर ही है। समंदर का पानी किसी काम का नहीं है। पानी की किल्लत है तो सिर्फ क्या है, पीने के फ्रेश वाटर की पानी की किल्लत है। अदरवाइज देखा जाए तो वर्ल्ड वाइड पानी की कोई किल्लत नहीं है, क्योंकि हम समुद्र के पानी को यूज नहीं कर सकते, as a drinking water use नहीं करते, क्यों? क्योंकि उसमें सॉल्टी बहुत ज्यादा होता है, ठीक है, और कई मिनरल्स भी उसमें होते हैं और कई सॉल्ट्स भी प्रेजेंट होते हैं, इसलिए तो अगर ज्यादा अमाउंट के अंदर हम क्या करेंगे, वाटर ले लेंगे, पी लेंगे समुद्र का, ठीक है, यानी कि ओशन का वाटर पी लेंगे, तो वो कैसा सॉल्टी वाटर है, ठीक है, मराइन वाटर है, तो हमारी बॉडी के लिए क्या होगा, अच्छा नहीं होता है। क्लियर? ज्यादा अमाउंट के अंदर ऐसा चला गया तो सॉल्ट का लेवल बढ़ जाएगा, तो ब्लड प्रेशर भी हाई हो जाएगा, बहुत सारे सिम्टम्स बॉडी में हो जाएंगे और फिर क्या पर्सन की डेथ भी हो सकती है। तो ये वाटर हमारे लिए नहीं है, लेकिन हाँ इसका फिल्ट्रेशन प्रोसेस जो है उसको क-, करके हम इसको यूज कर सकते हैं, लेकिन ये काफी कॉस्टली होता है। अगर हम बात करें जैसे दुबई जैसी सिटी है तो वहां पे क्या करते हैं, समंदर का जो पानी है उसको क्या करते हैं, फिल्टर करते हैं वो लोग, ठीक। तो अगर हम बात करें जो उन्होंने फिल्ट्रेशन प्लांट लगा रखा है, उस फिल्ट्रेशन प्लांट की अगर पर लीटर कॉस्ट की बात करें तो one sixty five rupees per litre Indian currency के अंदर कॉस्ट निकल कर आती है।
समझ रहे हैं? तो वहां तेल के कुएं हैं, वहां तेल पचास रुपए लीटर मिल जाएगा, लेकिन पानी वहां पर दो सौ रुपए लीटर मिलता है। समझ रहे हैं? और हमारे यहां, हमारे यहां जैसे इसका उल्टा हो जाता है। <laughs> समझ रहे हैं बात को? ठीक है, तो इसलिए कदर करना सीखिए पानी की। पीने का पानी कम है, वैसे पानी की कोई कमी नहीं। ठीक है, चलो तो यहां पर हम किसकी बात करेंगे? Theories of origin of life की बात करेंगे। क्लियर? चलिए तो पहले आप क्या करें, इसको नोट डाउन कीजिए, फिर हम बात करते हैं theories of origin of life, जिसमें पांच थ्योरीज के बारे में हम यहां पर आपसे बात करेंगे। ठीक है, चलिए स्टूडेंट्स नोट डाउन किया आपने। चलिए अब हम किसकी बात करते हैं, हम बात करते हैं यहाँ पे थ्योरीज के बारे में। तो देखिए थ्योरीज बहुत सारी दी गई, लेकिन मेनली जो हमारी एनसीईआरटी के अंदर थ्योरी दी गई है हम उसी को कवर अप करेंगे, क्योंकि अल्टीमेटली जो हमारा ग्रंथ है वो कौन सा है, एनसीईआरटी ही है। ठीक है, तो एनसीईआरटी को ही हम कवर अप कर रहे हैं। चलो तो theories of origin of life में फर्स्ट हम किसकी बात करेंगे भाई, पांच तरह की थ्योरी बताई गई है। पहली हम बात करेंगे यहाँ पे स्पोंटेनियस जनरेशन के बारे में। किसके बारे में? स्पोंटेनियस जनरेशन के बारे में बात करेंगे। ठीक है, फिर हम अगेन आगे बढ़ेंगे किस पे, बायोजनरेशन पे बढ़ेंगे। ठीक है, चलो तो सबसे पहले किसकी बात कर रहे हैं हम, स्पोंटेनियस जनरेशन की। तो पहली जो थ्योरी दी गई उसको नाम क्या दिया गया, theory of, theory of spontaneous generation, spontaneous generation. ठीक है, चलिए तो थ्योरी ऑफ स्पोंटेनियस जनरेशन की अगर हम बात कर रहे हैं यहां पर, तो इसमें क्या बोला गया, इसमें बोला गया कि भाई जो लाइफ आई है वो कहां से आई है, डेड और डिकेइंग मटेरियल से आई है। जैसे गंदी चीज हो गई like straw and all that. ठीक, तो स्पोंटेनियस थ्योरी में ये बात बोली गई। तो भाई देखिए यहां पर एक बात समझ में फिर हमें नहीं आती कि भाई अगर डेड और डिकेइंग मटेरियल से आई है तो ये डेड और डिकेइंग मटेरियल जब बने तो कोई ना कोई ऑर्गेनिज्म तो इन पे काम किया होगा। तो हम कैसे मान ले कि एक डेड एंड डिकेइंग मटेरियल से कोई ऑर्गेनिज्म डेवलप हो गया। तो हमने कभी देखा है कि कोई चीज हम रख देते हैं बाहर खुले में, तो उस पर क्या है, एयर में कुछ माइक्रो ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट होते हैं ना, हम तो ये प्रूफ तो हो चुका है। तो उस टाइम भी यही होगा कि हुआ होगा कुछ ना कुछ, तभी तो उस पर जाके क्या हुआ, उन्होंने रिएक्शन करी, उस चीज को सड़ाया। समझ रहे हैं बात को, तब डेड एंड डिकेइंग मटेरियल बना एक तरह से मान के चले। क्लियर? तो यहां पर इस थ्योरी को भी जो है स्पोंटेनियस जनरेशन इसको बोला गया, इसको नकार दिया गया, डिसअप्रूव्ड कर दिया। और ये डिसअप्रूव्ड करने वाले थे कौन, आदरणीय लुइस पाश्चर साहब। ठीक है, तो लुइस पाश्चर ने क्या किया, इस जो थ्योरी थी स्पोंटेनियस थ्योरी इसको बिल्कुल डिसअप्रूव्ड कर दिया। क्योंकि उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा भाई जो लाइफ है ना, ये जो लाइफ है ये प्री एग्जिस्टिंग लाइफ से आई है।
समझ रहे हैं बात को? हम सेल में क्या पढ़ते हैं? सेल में हम यही पढ़ते हैं ना कि cell form from the which previously existing cells. तो जो सेल्स हैं वो प्रीवियसली एग्जिस्टिंग सेल्स से ही मिलकर बनी हुई है। तो इन्होंने क्या बोला कि कोई प्री एग्जिस्टिंग लाइफ थी, उससे ही लाइफ का फॉर्मेशन हुआ है। ठीक है, चलो तो इस थ्योरी क्या कहती थी और इसमें हम क्या लिख सकते हैं? इसमें पढ़ेंगे कि इसमें उन्होंने कहा life comes from, life comes from dead and decaying material, dead and decaying matter कह सकते हैं हम, या, अ, रॉटिंग मैटर बोल सकते हैं, रॉटिंग मैटर, ठीक है, अ, like straw, like straw etcetera. Clear है? फिर जब लुइस पाश्चर सर आए तो उन्होंने इस थ्योरी को क्या कर दिया? डिसअप्रूव्ड कर दिया, यानी कि उनकी तरफ से उन्होंने खारिज कर दिया। Then Louis Pasteur, then Louis Pasteur disapproved this theory, disapproved this theory. Louis Pasteur disapproved this theory that he said, that he said the life comes from pre-existing life. The life comes from the pre-existing life. तो लाइफ कहां से आई है भाई? पहले से कोई एग्जिस्टिंग लाइफ थी, वहां से ये लाइफ आई है। तो लुइस पाश्चर ने क्या किया, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा इसको, ठीक है। तो लुइस पाश्चर ने इस चीज को यहां पर डिसअप्रूव कर दिया। क्लियर? आ गई बात समझ में? चलिए ठीक, नेक्स्ट हम बात करें यहां पर सेकंड थ्योरी की। सेकंड थ्योरी कौन सी होगी? बायोजेनेसिस। ठीक है, अब बायोजेनेसिस में क्या हुआ भाई, यहां पर इस चीज को भी बताया गया, वापस इस चीज को बोला गया कि भाई लाइफ जो है वो कहां से आई है, प्री एग्जिस्टिंग लाइफ से आई है। So life comes from, life comes from pre existing life, but they cannot prove that, but they can't prove that, they can't proved or we can say explained, properly. ठीक है भाई, बात तो इन्होंने भी कही, बात तो इन्होंने भी कही, लेकिन क्या कर पाए भाई, ये नहीं कर पाए। ठीक है, थर्ड हम बात करें किसकी, कॉस्मिक थ्योरी या पैनस्पर्मिया जिसको हम बोलते हैं। थर्ड आएगी यहां पर कॉस्मिक थ्योरी, कॉस्मिक थ्योरी या फिर हम क्या बोलते हैं, पैनस्पर्मिया। ठीक है, अब देखिए इस कॉस्मिक थ्योरी में क्या हुआ, यानी कि आ, हम कहते हैं कि इस कॉस्मिक थ्योरी में क्या आ गया भाई, एक स्पोर था, एक छोटा सा स्पोर था, तो वो जो स्पोर था वो कहीं और से आया था, या फिर उस स्पोर ने जाके कहीं कहीं सब जगह जाके ब्रह्मांड में क्या करा, आ, मतलब गैलेक्सी के जाके अंदर वहां सब जगह उसने लाइफ सस्टेन कर दी। तो क्या हम ऐसा मान सकते हैं? इसका मतलब प्लानिट के अंदर कोई भी प्लानिट है सब जगह लाइफ प्रेजेंट है, इसका मतलब तो यही हुआ। तो इसको भी क्या हुआ, एक तरह देखा जाए कॉस्मिक थ्योरी बोला गया तो, लेकिन हम इसको क्या करेंगे, इसको भी खारिज किया गया एक तरह से, ऐसा नहीं हुआ है। ठीक है, ये कहीं से कोई कुछ उड़ के चला गया और उसने वहां पे जाके लाइफ को फॉर्म कर दिया, तो ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। तो इसमें हम क्या बोल सकते हैं, इसमें हम बोलते हैं कि the unity of life, the unity of the unity of life spontaneous used spore spore trans was formed, life a spore was formed, a spore a spore was formed, या हम कहते हैं कि या transferred transferred the life to the different planets, to the different planets, है ना, इंक्लूडिंग अर्थ, इंक्लूडिंग इंक्लूडिंग किसकी बात करेंगे हम, अर्थ की बात करेंगे। तो इंक्लूडिंग अर्थ यहां पर भी क्या हुई, लाइफ आगे आई। ठीक है, तो क्या ऐसा हुआ था कि कोई एक स्पोर गया और उसने जाके पूरे प्लेनेट पे, किसी प्लेनेट पे गया और वहां पे जाके उसने लाइफ का फॉर्मेशन कर दिया? तो एक तरह से देखा जाए तो ये भी कैसी थ्योरी थी, ओरिजिन ऑफ लाइफ में ये मिक्स थ्योरी हम कह सकते हैं। ठीक है, तो ऐसा भी कुछ नहीं हुआ था। ठीक, अब इसके बाद हम क्या बात करें, स्पेशल क्रिएशन की, यानी कि कुछ लोगों ने धर्म के आधार पर इसको जोड़ना शुरू कर दिया। ठीक है, that कि कोई सुपर नेचुरल पावर आई थी और उसने क्या करा, एक तरह से कोई चमत्कार हुआ और लाइफ का फॉर्मेशन हो गया। तो यहाँ पर किसको, गॉड को, भगवान को, सबको माना गया है ना। तो ये चीज बोल सकते हैं हम, भाई गॉड को माना, भगवान को माना, इस तरह से क्या हो गया, फॉर्मेशन हो गया। तो ये चीज भी क्या है, थोड़ी सी दिमाग से परे, क्योंकि विज्ञान यानी कि साइंस की अगर हम बात करें तो साइंस इस चीज को नकारता है, भाई फॉर्मेशन हुआ है तो किसी ना किसी चीज से हुआ है, ये नहीं है कि कोई स्पेशल क्रिएशन हो गया उसने आकर जो है लाइफ को फॉर्म कर दी, शक्तिमान आ गया और आके बचा के ले गया है, ऐसा कुछ है, सुपरमैन आ गया, क्रिश आ गया, ये मान सकते हैं आप। ये सब क्या है, ये सब कैरेक्टर्स हैं जो हमने हमारे मन के अंदर बनाए हुए हैं, ठीक है। अब आप बोलेंगे सर ऐसे कैसे पॉसिबल है, रामलीला नहीं हुई है, रामायण नहीं लिखी गई, महाभारत नहीं हुई। बेटा आपने देखी, मैंने देखी, नहीं देखी। सर राम सेतु नजर आता है। हाँ तो बेटा मैंने कब मना किया कि नजर नहीं आता, होगा, इसलिए कहां से, अंतरिक्ष से भी नजर आता है। नासा ने सैटेलाइट से दिखा है ना, है फुटेज भी दिखाई है, है हुई है, मैं मना नहीं कर रहा। अरे हम evolution की बात करें तो हुआ है, पर क्या आपने देखा है कि कैसे बना राम सेतु? है क्या नील ने नाम लिख दिया राम जी को और पत्थर तैरने लगे? कोई साइंटिफिक रीजन था? कभी किसी प्रदर्शनी में गए हो, वहां आपने देखा है एक बड़ा सा पत्थर होता है, हैं? उसको क्या करते हैं, एक बहुत बड़ी टब रहता है, उसके अंदर पत्थर को डाल देते हैं और पत्थर तैरता है और उस पर लिख देते हैं श्री राम। समझ में आया? तो बेटा जो वो नील थे, वो जो उसका भाई था, उनको तो वरदान था, किसका? ब्रह्मा जी का, कि भाई जिस चीज पे ये लिख देंगे वो चीज फ्लोट करना शुरू कर देगी। हैं, समझ रहे हैं बात को आप? तो उन्होंने लिख दिया श्री राम और पत्थर तैरना शुरू हो गए। तो बेटा राम सेतु है, पुल बना होगा, बनाया होगा समंदर के बीच में, तो क्या आज एडवांस टेक्नोलॉजी से हम समंदर के बीच में पुल नहीं बनाते? तो हो सकता है कि उस टाइम की जो टेक्नोलॉजी होगी वो और एडवांस हो सकती है। क्लियर है? इधर उधर मत देखिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए क्लियर, आपको बात समझ में आई यहाँ पे? तो इस तरह से क्या हुआ यहाँ पर भाई, कोई डिफरेंट प्लेनेट पे इंक्लूडिंग अर्थ जो है ये आ, इसकी बात कर ली यहाँ पर, ठीक है। चलो अब थ्योरी ऑफ स्पेशल क्रिएशन में हम इसी के बारे में बात करेंगे। क्लियर? चलिए किसके बारे में बात कर रहे हैं हम? थ्योरी ऑफ स्पेशल क्रिएशन, ठीक है। तो स्पेशल क्रिएशन यही बोलता है, fourth number is theory of special creation, ठीक है। In this theory says that Says that the life was originated from from superpower. Super power like क्या बोलते हैं, गॉड बोलते हैं, लाइक गॉड, ठीक है। जिस किसी भी धर्म को आप मानते हैं, देखिए इंसान एक है, धर्म अनेक है, लेकिन बना कैसे है? साइंस क्या बोलती है भाई, हड्डी हाड़ मांस का बना है ना, खून उसके अंदर भी है, खून आपके अंदर भी है। तो वो आपने देखी एक मूवी है ना, किन की है, आ, नाना पाटेकर साहब की। क्या बोलते हैं वो, वो तो एक इंसान रहता है, उसकी अंगू-, अंगूठी फोड़ते हैं, सॉरी उसकी उंगली जो है, उसकी फिंगर जो है उसको फोड़ते हैं, खुद की फिंगर, फिंगर फोड़ते हैं, ब्लड को मिक्स करते हैं, बोलते हैं बता इसमें से किसका खून है, ये हिंदू का है, ये मुसलमान का है, सिख का है, ये ईसाई का है। ऐसा कुछ नहीं है बेटा, ये जात धर्म सब बेकार है। हम क्या है, इंसान है, ठीक है। इंसान है तो इंसान की कदर करना सीखिए। कुछ नहीं होता जात धर्म। क्या बाहरी कंट्री में आपने देखा कि ये जात का है वो जात का, सबसे पहले पूछते हैं, ये सब चीजें मनगढ़ंत बातें बनाई हुई हैं, ठीक है। इंसान है, इंसान की तरह रहे, ज्यादा अच्छा है। समझ रहे हैं बात को? चलो, तो यहाँ पे दिया गया भाई कि क्या करा भगवान ने, जो है एक सुपरनेचुरल पावर आई और उसने इंसान को पैदा कर दिया। तो हम मान लेते हैं ना, हम मानते हैं, आस्था से हम जुड़े हुए हैं, तो कई धर्म वाले जो लोग थे उन लोगों ने इस बात से भी इसको जोड़ दिया, भाई जो लाइफ है वो ईश्वर ने दी, अल्लाह ने दी, गॉड ने दी, ठीक है ना, जिसने भी दी लेकिन दी। आज हम जिंदा हैं, आज तो हम लाइफ हमारी चल रही है, evolution अभी भी कंटिन्यूस स्टिल गोइंग ऑन है, तो कुछ ना कुछ तो है, लेकिन सुपर पावर हम नहीं कह सकते। क्लियर है? तो यहाँ पर कितनी थ्योरी पढ़ी हमने, यहाँ पर हमने जो है, एक तरह से बात करें हमने चार थ्योरीज देख ली। फिफ्थ थ्योरी की हम बात करें तो कौन सी जगह, chemical evolution, the chemical evolution, chemical evolution, ठीक है। अब केमिकल evolution के बारे में ऑलरेडी हम बात कर चुके हैं थोड़ी देर पहले कि हमने क्या देखा था, हमने देखा था कि भाई यहाँ पर जो है पहले कार्बन प्रेजेंट था, हाइड्रोजन प्रेजेंट था, मीथेन प्रेजेंट थी, अमोनिया प्रेजेंट था, ये सब था, ठीक है। तो सबसे पहले क्या हुआ, केमिकल evolution हुआ। क्या हुआ, केमिकल evolution हुआ। बायोमोलिक्यूल में भी हम पढ़ते हैं भाई जो, जो हमारी सॉइल है, हमारी अर्थ है, अगर उसको अर्थ को क्रश करते हैं हम तो हमें जो उसमें एलिमेंट दिखाई देते हैं वो सभी एलिमेंट क्या है, हमारी बॉडी के अंदर भी हैं। और उसमें हमने वो एक्सपेरिमेंट भी देखा था, ऐश एक्सपेरिमेंट, जब आपने अपने इलेवेंथ क्लास में बायोमोलिक्यूल पढ़ा होगा, ठीक है, ऐश एक्सपेरिमेंट किया था हमने वहां पे। और हमने क्या किया था, एक तरह से हम बात करें तो हमने एक लीवर का टुकड़ा लिया था, उसको एसिटिक एसिड में डिसॉल्व करके उसको क्रश किया था, ठीक है ना। फिर उसके बाद उसको क्या करा, हमने फिल्ट्रेट करा था। तो जहाँ पे क्या मिला था हमें, एक रिटेंटेट मिला था, एक फिल्ट्रेट मिला था। तो हमने बात करी थी भाई जो मोटे मोटे पार्टिकल है वो तो किसमें आ गए, रिटेंटेट में आ गए, जो स्मॉल पार्टिकल थे वो क्या हो गए, फिल्ट्रेट हो गए। तो यानी कि उसमें जो एलिमेंट, जो कंपोनेंट देखिएगा वो सेम कंपोनेंट कहाँ है, हमारी बॉडी के अंदर भी प्रेजेंट है। तो इसीलिए क्या बोला भाई, लोग बोलते हैं ना, पुराने लोग किसको बोलते हैं, कि भाई मिट्टी के बने हो और मिट्टी में मिल जाओगे। तो है क्या, जो हमारी सॉइल के अंदर, हमारी अर्थ के अंदर जो कंपोनेंट है वही सेम कंपोनेंट हमारी बॉडी के अंदर है, बस ये थोड़ा बहुत रेशियो का फर्क आ जाता है। अदरवाइज बोलते हैं ना, मिट्टी से बने हो मिट्टी में ही मिल जाओगे। ठीक, तो अर्थ क्या करती है, अगर हम लाइफ साइकिल की बात करें, आपने लिविंग वर्ल्ड में पढ़ा होगा, ठीक है, कि एक छोटा जानवर है, ठीक है, उसने क्या करा, उसको बड़े जानवर ने खाया। यानी कि अगर फूड चेन की बात करें तो फूड चेन कैसे चलती है आपको पता है, एक जानवर दूसरे पे डिपेंडेंट है, दूसरा जानवर तीसरे पे डिपेंडेंट है। एक कोई शाकाहारी जानवर है, वेजिटेरियन है, वो क्या करता है, घास खाता है, वो घास पे डिपेंडेंट है, उसने घास खाई, उसको किसी और बड़े जानवर ने शिकार कर लिया, लॉयन ने कर लिया, टाइगर ने कर लिया, ठीक है ना, फिर उसका शिकार किसी और ने कर लिया, फिर क्या हुआ, वो डेड एंड डिकेइंग हुआ तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म उस पर अटैक किया और उसको पूरा खत्म कर दिया, यानी कि मिट्टी में उसको वापस से डिसॉल्व कर दिया। आपने नोटिस किया होगा ना, सड़क पे क्या होता है, कभी कभार आप देखते हैं कि कोई जानवर है, कोई कुत्ते हैं, मैक्सिमम, मैक्सिमम मैंने कुत्तों को ही देखा है, ठीक है ना, छोटे पपीज होते हैं या बड़े बड़े जो डॉग्स होते हैं, वो रोड पे एक्सीडेंट में मारे जाते हैं, ठीक है। अब उनको कोई नहीं उठाता, धीरे धीरे क्या होता है, उनकी बॉडी माइक्रो ऑर्गेनिज्म आते हैं, उनको तो फूड मिल गया, ठीक है, और वो क्या करते हैं, डेड एंड डिकेइंग मटेरियल को खत्म करना शुरू करते हैं। अब सपोज कीजिए अगर आप ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म नहीं होते तो क्या होता, ठीक, वो, वो एज इट इज उसकी बॉडी वहीं पड़ी रहती, ठीक है। लेकिन ऐसे बैक्टीरिया भी हैं जिनके लिए फूड का काम कर रहे हैं, तो वहां पे उसको वो सड़ने दे रहे हैं, ठीक है, सड़ने नहीं देते। अगर ऐसे कंडीशन में सड़ जाते तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म नहीं होते, नहीं खाते, तो कई सारी की बीमारियां जो डिजीज फैल जाती, समझ रहे हैं। तो छोटे छोटे माइक्रो ऑर्गेनिज्म वो क्या करते हैं, धीरे धीरे उसको बिल्कुल क्लीन करते हैं। अगर एक दो हफ्ते बाद आप नजर देखेंगे तो आपको पता भी नहीं लगेगा कि यहाँ पे कोई एनिमल जो है वो मारा गया था रोड एक्सीडेंट में, ठीक है। तो ये क्या है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म का कमाल भी है। तो लाइफ जो है आई है तो कुछ ना कुछ प्रेजेंट था, क्लियर है, आई बात समझ में। तो अभी बात करेंगे हम किसके, मिलर के एक्सपेरिमेंट के बारे में बात करेंगे जो उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था, ठीक है। तो यहाँ पे पांच तरीके हमने बात करी evolution के बारे में, केमिकली, ठीक है, कंप्लीट इसके बारे में भी हमने यहाँ पर बात करें तो केमिकल evolution में भी यही चीज जो है हमें देखने को मिली, ठीक है। तो यहाँ पे केमिकल evolution तक हमने कंप्लीटली इसको कवर अप कर लिया, ठीक है। चलिए, तो आप क्या करेंगे, इसको फटाफट से नोट डाउन करेंगे, फिर इसके बाद हम बात करेंगे किसकी, एक्सपेरिमेंट्स की। क्लियर है, चलिए नोट डाउन कीजिए बच्चों, आई बात समझ में, क्लियर। चलिए अब हम किसकी बात करेंगे, हम यहाँ पे बात करेंगे एक एक्सपेरिमेंट की, ठीक है। और इस एक्सपेरिमेंट को किसने किया था, इस एक्सपेरिमेंट को परफॉर्म किया था यहाँ पे यूरेन मिलर में। लेकिन उससे पहले हम एक बात कर लेते हैं यहाँ पे, यो ये केमिकल evolution है, ये किसने दिया था, ओपेरिन एंड हेल्डन ने, ठीक है। तो, uh, the chemical evolution given by या proposed by, proposed by the Oparin and Haldane, ठीक है, तो ओपेरिन और हेल्डेन ने ये जो थ्योरी थी वो यहाँ पर दी थी, ठीक है, केमिकल evolution के बारे में। क्लियर है? चलिए इधर आइए, अब इधर देख लेते हैं यहाँ पर। तो इन्होंने ये कहा था कि भाई जो फर्स्ट जो, अ, यहाँ पे evolution हुआ था वो किसका हुआ था? केमिकल का evolution हुआ था। और सबसे पहले क्या ओरिजिनेट हुआ था? फर्स्ट लाइफ ओरिजिनेट किससे हुई थी? नॉन लिविंग, किससे? इनऑर्गेनिक सबस्टांस से, ठीक है। क्या बोलते हैं यहाँ पे? नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म कह देंगे एंड ऑर्गेनिक सबस्टांस कह देंगे। क्लियर है? चलो, तो उसी के एक्सपेरिमेंट को जो है यहाँ पर हम क्लियर करते हैं ओपेरिन हेल्डेन ने। तो यहाँ पर क्या हुआ था कि हम बात करेंगे यूरे और मिलर के एक्सपेरिमेंट के बारे में, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट एक्सपेरिमेंट है। तो यूरे मिलर ने क्या किया, एक एटमॉस्फेयर यानी कि एक फेक एटमॉस्फेयर जो से जब हमारी, अ, अर्थ बनी थी तो उस टाइम का एक टेम्परेचर और एक एटमॉस्फेयर ऐसा अंदर लेबोरेटरी के अंदर उसने बनाया, ठीक है, और जानने की कोशिश करी कि भाई लाइफ का फॉर्मेशन हुआ कैसे, ठीक है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं Urey Miller experiment, Miller experiment, ठीक है। चलिए अब इसमें क्या हुआ, आ, एक तो हैरोल्ड यूरे और स्टैनले मिलर, ठीक है, इनका पूरा नाम क्या है, हैरोल्ड मिले, अ, यूरे और स्टैनले मिलर। तो हम लिखते हैं कि, अ, Harold Urey and Stanley Miller and, uh, Stanley Miller experimenting, experimenting and proved that and proved the theory of proved the theory of chemical evolution. क्या बोलेंगे इसको हम? केमिकल evolution, ठीक है। तो उसने इनको उन्होंने प्रूव कर दिया, इस थ्योरी को इन्होंने प्रूव कर दिया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम बात करें, अब इन्होंने क्या किया, एक कंडीशन तैयार की, दे क्रिएट अ कंडीशन। तो हम क्या बोल सकते हैं कि they create a condition like primitive earth. तो हम क्या बोलेंगे, they create created a condition like primitive earth, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया उसको हम समझते हैं एक डायग्राम की हेल्प से। तो इन्होंने क्या किया बच्चों, एक इन्होंने एक कंडीशन थी क्रिएट करी लैब के अंदर जो प्रिमिटिव अर्थ के टाइम रही होगी, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने एक फ्लास्क लिया। सबसे पहले हम बात करें, हम एक स्ट्रक्चर बना लेते हैं, इसको आप समझने की कोशिश करना, ठीक है।
यहां पर, तो यहां पर इस तरह से, ठीक है। चलिए ये एक फ्लास्क इस तरह से, ठीक है, और यहां पर एक वैक्यूम का पंप होता है, तो ये वैक्यूम पंप, ठीक है, इस तरह से। क्लियर। नाउ यहां पर इन्होंने क्या करा, एक बहुत बड़ा कांच का फ्लास्क लिया अगेन, और उसके अंदर क्या दिया, इलेक्ट्रोड दिए। क्या दिए, इलेक्ट्रोड कनेक्ट किए। कैसे, अभी हम देख लेते हैं, कुछ इस तरह से, आ, कुछ ऐसे, ठीक है। एक कांच के फ्लास्क मान लीजिए, इसमें इलेक्ट्रोड दे दिए इन्होंने, ठीक है, और एटमॉस्फेयर दिया कितना, ये इलेक्ट्रोड दे दिए। हम यहाँ पे इलेक्ट्रोड बना लेते हैं, ठीक है, यहाँ पर ये इलेक्ट्रोड, मतलब इन्होंने एक पूरा एटमॉस्फेयर तैयार किया जो अर्थ में सेम एज इट इज था, ठीक है ना। तो इन्होंने हाई टेम्परेचर जो है और वॉल्केनिक स्ट्रीम वगैरह वो सब इनके अंदर इसमें इन्होंने यूज करने की कोशिश करी, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो गया, ये फ्लास्क हो गया। यहाँ पे क्या होगा, इस जगह तो मानेंगे हम बॉइलिंग वाटर, यहाँ पर तो क्या है, बॉइलिंग वाटर वाला पार्ट है। यहाँ पर एक कैप लगी हुई है इस तरह से, ठीक है। थोड़ी सी चॉक्स ले लेते हैं बच्चों, हम इसको डिफरेंट कलर में हम बनाएंगे, ठीक है। चलिए अब देखिए यहां से क्या कनेक्टेड है, यहां से इलेक्ट्रोड दे दिया हमने, और इसके अंदर क्या हुआ, स्पार्क कराया गया। तो यहाँ पे क्या हुआ, एक तरह से हम बात करें यहाँ पर इन इलेक्ट्रोड के थ्रू ये स्पार्क जनरेट हुआ, क्या बोलेंगे इसको हम, स्पार्क डिस्चार्ज। ये क्या हो गया, स्पार्क डिस्चार्ज, ठीक है। और ये क्या हो गए, ये हो गए इलेक्ट्रोड, ठीक है। ये दोनों क्या हो गए यहाँ पर, ये इलेक्ट्रोड हो गए। क्लियर है? चलिए ये क्या हो गया यहाँ पर, इसके हम बात करें इसके अंदर क्या क्या भरा गया, इसके अंदर यहाँ पर भरा गया गैसेस। अब वो गैसेस कौन कौन सी थी, C H four, N H three, then H two O and then हम किसकी बात करते हैं यहाँ पर, एच टू, ठीक है। तो ये सब क्या थी, इसके अंदर यहाँ पर गैसेस भरी गई। क्लियर? चलिए फिर अब इसकी कनेक्टिविटी देख लेते हैं। इसको यहाँ पर ये इस तरह से, ये इस तरह से, ये यहां से कनेक्ट हुआ, ये ऐसे, ये कुछ इस तरह से, ठीक है। अब ये यहां से कहां कनेक्ट होगा, एक तरह से ये तो क्या होगा इसका, ये इसका कंडेंसर हो गया, इसको हम क्या बोल देंगे, कंडेंसर, ठीक है। ये पूरी परखनली है एक, ठीक है, ये इसका कंडेंसर हो गया। और इसके अंदर क्या है, ये एक तरह से हम बात करें यहाँ पे ये है वाटर आउटर, इसके यहाँ पे क्या हो गया, ये वाटर आउटलेट हम बना लेते हैं, यहाँ पे दो, ये वाटर आउटलेट हो गया, ये वाटर आउट, ठीक है। और ये वाला कैसा हो गया, ये हो गया वाटर इन, ठीक है। ये आपको विजिबल है, क्लियर दिखाई दे रहा है ना। चलो अब यहां पे क्या होगा, ये किससे कनेक्टेड होगा, ये यहां पर एक शेप बनेगा इसका कुछ इस तरह से, ठीक है, इस तरह से हम बात करें और ये ऐसे कनेक्ट हो जाएगा इस तरह से, ठीक है। ये किससे कनेक्ट हो गया, ये यहाँ पर इस वाले बीकर से कनेक्ट हो गया, ठीक है। यहाँ पर भी क्या है, यहाँ पर भी एक कहते हैं वॉल प्रेजेंट है, ठीक है, इन पे भी एक वॉल प्रेजेंट है, वाटर इन के लिए, वाटर आउट के लिए। क्लियर है, आई बात समझ में? तो ये क्या हो गई, इसमें तो क्या भरी जाएगी, वाटर ड्रॉपलेट, वाटर ड्रॉपलेट, ठीक है। इसके अंदर हम बात करें तो क्या है, ये वाटर कंटेनिंग है, इसको हम क्या बोलेंगे, वाटर कंटेनिंग। इसमें क्या भरे हुए हैं यहाँ पर, वाटर कंटेनिंग, क्या कहते हैं हम, ऑर्गेनिक कंपाउंड भरे हुए हैं, वाटर कंटेनिंग ऑर्गेनिक कंपाउंड, ऑर्गेनिक कंपाउंड। क्या है इसमें? वाटर कंटेनिंग ऑर्गेनिक कंपाउंड है, ठीक है। और क्या है इसमें? लिक्विड वाटर है इसके अंदर, टैप के अंदर क्या है इसमें? लिक्विड वाटर इन टैप। तो इसको हम क्या लिख देंगे? लिक्विड वाटर इन टैप, ठीक है। चलो अब देखिए, अब यहां पर क्या है, ये ये बॉइलिंग वाटर है। कौन सा वाटर है यहाँ पे? ये बॉइलिंग वाटर जो उबल रहा है, इसको हमने क्या बोल दिया? बॉइलिंग वाटर, ठीक है। अब इस बॉइलिंग वाटर की बात करें तो यहां पर लगभग लगभग टेम्परेचर कितना रखा गया? 800 डिग्री, 800 डिग्री सेंटीग्रेड। क्लियर है? आई बात समझ में? चलो, और ये क्या हो गया? ये हो गया इसका वैक्यूम पंप, वैक्यूम पंप, ठीक है। तो यहां पर क्या किया, हाई टेम्परेचर रखा गया, बिल्कुल वॉल्केनिक स्ट्रीम की तरह जो उस टाइम पृथ्वी पर यानी कि अर्थ पर प्रेजेंट था, ठीक है। तो यहाँ पे क्या किया गया इन्होंने, इन्होंने रखा यहाँ पे high temperature of volcanic stream, और क्या करा, एटमॉस्फेयर को रिड्यूस, जैसा उस टाइम एटमॉस्फेयर रिड्यूस था वैसा एटमॉस्फेयर रखा गया, ठीक है ना। So they we can write down here that maintain the high temperature, high temperature, ठीक है। और किसकी बात करें हम यहाँ पर, रिड्यूस एटमॉस्फेयर, रिड्यूसिंग एटीएम लिख देते हैं हम, ठीक है। रिड्यूसिंग एटमॉस्फेयर रखा गया, साथ ही साथ यहां पर क्या गई गैसेस कौन कौन सी हम बात करें, C H four, N H two, C H four और N H three, H two O, H two E T C. Clear है। फिर अब देखिए क्या हुआ, यहां पर जो बेसिकली हम बात करें जी इलेक्ट्रोड थे, यहां पे क्या गया, इलेक्ट्रोड किया गया, इनसे डिस्चार्ज किया गया किसके अंदर, फ्लास्क के अंदर, जिसमें क्या क्या थे, यहां पर गैसेस भरी हुई थी। So they discharge the electrode, they discharge the electrode in a closed flask, in a closed flask. तो क्लोज फ्लास्क में क्या करा ना, डिस्चार्ज करा। जैसे ही डिस्चार्ज करा तो उस कंडीशन में क्या था, यहाँ पे वाटर वेपर भी था, ठीक है। तो इसमें इलेक्ट्रोड लगाए और इसको डिस्चार्ज करा, तो इसमें क्या थी, गैसेस भी थी। तो इसमें जैसे ही डिस्चार्ज करा तो यहाँ पर जो गैसेस थी और ये कंडेंस वाटर यहाँ पे गया, तो इस कंडीशन में क्या हुआ, इन्होंने क्या देखा कि यहाँ पर इनको कुछ अदर टाइप के जो मॉलिक्यूल्स हैं, ठीक है, या हम कह दें कि कुछ अदर टाइप के जो अमाइनो एसिड्स हैं, सम अमाइनो एसिड्स, उनको यहाँ पर देखने को मिले, ठीक है। फिर क्या करा, ये ड्रॉपलेट के थ्रू यहां पर गया पूरा कंप्लीट, और यहां से हॉट वाटर का जा रहा था, वाटर आउट हो रहा था यहां से और वाटर यहां से इन हो रहा था, ठीक है। और यहाँ पे बॉइलिंग पॉइंट कितना था, लगभग 800 डिग्री सेंटीग्रेड वॉल्यूम था, ठीक है। तो क्लोज फ्लास्क में क्या करा इन्होंने, एक तरह से इलेक्ट्रॉन डिस्चार्ज किया, ठीक, और क्या करा, वाटर वेपर दिया, ठीक है, एंड वाटर वेपर।
and water vapour, ठीक है, कितना? 800 डिग्री सेंटीग्रेड तक। कितना गया? 800 डिग्री सेंटीग्रेड तक। तो यहाँ पे क्या है, ये बॉइलिंग वाटर है, ठीक है, कहां तक गया? 800 सेंटीग्रेड तक। उसके रिजल्ट से क्या हुआ? As a result, as a result some amino acids, some amino acids are formed. तो उसको क्या मिला? कुछ अमाइनो एसिड्स जो वो यहां पर फॉर्म्ड हुए, ठीक है। तो इनको क्या कर लिया इन्होंने? अलग कर लिया। तो कुछ इस तरह से इन्होंने एक लेबोरेटरी के अंदर क्या किया, एक एक्सपेरिमेंट को परफॉर्म किया, जिसको क्या बोलते हैं? मिलर का एक्सपेरिमेंट बोलते हैं, ठीक है। तो यहां पर इन्होंने इस एक्सपेरिमेंट को परफॉर्म किया और देखा कि उनको क्या मिले हैं, कुछ अमाइनो एसिड्स मिले हैं, ठीक है। और अगर हम इसी बात करें, सिमिलर एक्सपेरिमेंट जो है परफॉर्म किया गया था, उसके अंदर कुछ नाइट्रोजनस बेस, शुगर, ये कंपोनेंट्स भी यहाँ पर इनको जो है देखने को मिले थे। तो इसीलिए क्या बोलते हैं, यहाँ पे कुछ, अ, कंटेनिंग आरएनए मिले, पॉलीसेकेराइड्स मिले, प्रोटीन्स मिले। तो इससे कंफर्म हो गया कि सबसे पहले जो evolution हुआ था वो किसका हुआ था, यहाँ पर केमिकल evolution ही हुआ था। आई बात समझ में? ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पे किसकी बात करें हमने, यहाँ पे यूरे एंड मिलर के एक्सपेरिमेंट की भी हमने बेसिकली यहाँ पर बात कर ली, ठीक है। तो यानी कि अगर हम बात कर सकते हैं तो हम क्या कहते हैं कि जो फर्स्ट यहां पर जो नॉन सेल्यूलर लाइफ फॉर्म हुई थी, ठीक है, कितने साल पहले, तो 3 बिलियन ईयर अगो, हम क्या कहते हैं कि इंपॉर्टेंट है, ठीक है, the non cellular life formed 3 billion year ago, ठीक है। यानी कि सबसे पहले क्या हुआ, केमिकल evolution हुआ, और जो नॉन सेलुलर लाइफ थी वो कितने साल पहले पहले मिली हमको, यहां पर मिली ये लगभग लगभग 3 मिलियन ईयर एगो, ठीक है। नाउ सेल्फ रेप्लिकेटिंग मेथड जो था उसके थ्रू की हम बात करें, in the self replicating method method found some DNA, और वी कैन से नहीं, containing some, some containing from some containing RNA, not DNA, containing RNA, proteins and polysaccharide, ठीक है, आई बात समझ में। तो इस तरह से ये प्रूफ हो गया कि भाई सबसे पहले कौन सा evolution हुआ था, केमिकल evolution हुआ था। क्लियर है? चलिए तो बच्चों अगर आज के लेक्चर की हम बात करें तो आज के लेक्चर में हमने जो है यहां पर कंप्लीटली कवर अप किया किसको, evolution को, ठीक है। evolution का हमने इंट्रोडक्शन पार्ट देखा, उसके जो एक्सपेरिमेंट्स है हमने उनको हमने देखा, यहां पर जो ओरिजिनल लाइफ की थ्योरीज थी उसके बारे में हमने बात करी, बिग बैंग थ्योरी की हमने बात करी, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमने पैराग्राफ है कंप्लीटली ये कवर अप कर लिया है। तो आई होप कि इस लेक्चर में आपको सब कुछ समझ में आया होगा, बिल्कुल कहानी की तरह समझेंगे, समझ में आता है। क्लियर? चलिए तो फिर आज के लेक्चर में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Till then have a great day and good bye.